गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, फिर से हाजिर हूँ एक नया व्लॉग लेके इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है खुर्रम व्लॉगर। तो दोस्तों इस चैनल पर मैं ज़्यादातर वीडियो लेके आता हूँ आपकी एयर ट्रैवल से रिलेटेड जो भी आपकी परेशानी या प्रॉब्लम्स होती हैं उसके बारे में मैं सारी वीडियो बनाता हूँ। अभी तक मैंने सारी वीडियो उसी से रिलेटेड डाली हुई है इस चैनल पर। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है मेरी कोई भी वीडियो जाके देख सकते हैं, किसी वीडियो पे कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का जो व्लॉग है वो बहुत ही खास होने जा रहा है क्योंकि दोस्तों अभी तक मैंने सारी वीडियोज़, अगर आप इंडिया से फॉरेन जाते हैं, इंडिया से आप बाहर विदेश जाना चाहते हैं तो आपको कौन सा RTPCR कराना है, रैपिड PCR कराना है और क्या क्या प्रॉब्लम होती है वो सारी वीडियो डाली है। लेकिन दोस्तों अगर आपका कोई भी रिलेटिव्स, आपका भाई बहन, मोम डैड या फिर आपका कोई फैमिली फ्रेंड या फ्रेंड्स, कोई भी अगर लोग बाहर से इंडिया आना चाह रहे हैं, यानी कि विदेश से फॉरेन से इंडिया आना चाहते हैं, तो लैंड होने के बाद उनका क्या क्या प्रोसीजर रहेगा, उनका क्वारंटाइन होगा या नहीं होगा, RTPCR उनका होगा या नहीं होगा, रैपिड PCR कराना है, ये सारी चीज़ें, उनके क्या चार्जेस है और कितना टाइम उनको लगेगा अराइवल, इमिग्रेशन, RTPCR और अपना बैगेज लेके बाहर आने में, वो सारी चीज़ें आज मैं स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत खास है, इस वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा। और दोस्तों मैं ये आपको प्रॉमिस करता हूं, अगर आप ये वीडियो अगर आप देख लेंगे सिर्फ तो आपको यूट्यूब पर और कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और इस वीडियो में आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो इस वीडियो में बने रहिएगा, स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें मैं आपको आज डिस्क्लोज करने जा रहा हूँ। किन किन कंट्रीज जो हैं हाई रिस्क कंट्रीज पर हैं और कौन कौन सी कंट्रीज जो हैं वो लो रिस्क पे आती हैं और किन का RTPCR होता है, किन का नहीं होता है, और अगर होता है तो क्या चार्जेस है और उनका। नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिए। जैसा कि आप अभी तक सपोर्ट करते आ रहे हैं, आपके सपोर्ट से मेरे काफ़ी व्यूअर और सब्सक्राइबर इस चैनल पर आ गए हैं। जो लोग कोई भी प्रॉब्लम होती है मेरे को आके कमेंट करते हैं और मैं उनका सोल्यूशन देने की कोशिश करता हूं। और दोस्तों मेरा इंस्टाग्राम का लिंक यहाँ पर है, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम ऐसी है कि आपको ज़्यादा बात करनी है या चैट करनी है तो आप मेरे इंस्टाग्राम पर आ सकते हैं और वहाँ पर मुझे फॉलो करके मेरे साथ चैट कर सकते हैं कभी भी। तो दोस्तों मेरे को इंस्टाग्राम पर आप फॉलो कीजिएगा और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियोज़ को अपने दोस्तों फ्रेंड्स के साथ और अपने रिलेटिव्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि वो लोग का भी डाउट क्लियर। तो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप कहीं से भी विदेश से अगर इंडिया में आना चाह रहे हैं तो सबसे पहले आपको एक 24 आवर्स पहले या 48 आवर्स पहले एयर सुविधा पोर्टल जो दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट का है GMR का, उसके अंदर से सेल्फ डिक्लेरेशन इस तरीके का आपको एक फिल करना होगा। आपका जर्नी शुरू करने से पहले 24 घंटे पहले या 48 घंटे पहले आप विदेश से कहीं से भी Dubai, Doha, Muscat, London, Toronto या फिर यूएसए कहीं से भी आ रहे हैं, ये फॉर्म आपको सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म जरूर फिल करना है। और इस वेबसाइट पे जाने के बाद आपकी बहुत सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर फिर भी आप इस वेबसाइट पे नहीं जाना चाहते हैं तो मैं इस वीडियो में भी आपके सारे डाउट क्लियर कर दूंगा। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एयर सुविधा आप करके आप गूगल में टाइप करेंगे तो भी आपको सारी डिटेल यहाँ पर मिल जाएंगी। ये सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म फिल करना आपको ज़रूरी है, आप चाहे इंडिया में किसी भी एयरपोर्ट पर आप अगर आप लैंड कर रहे हैं। नंबर सेकंड स्टेप में दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, ये जो डिस्प्ले पे आपको नंबर आपको दिखाई दे रहे हैं, ये नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये आप ज़रूर वीडियो को पोस्ट करके अपने पास सेव कर लीजिए। अगर आपका कोई भी रिलेटिव, फैमिली फ्रेंड या कोई भी अगर आपका विदेश से इंडिया ट्रैवल कर रहे हैं तो दोस्तों ये नंबर 24 इंटू सेवन हेल्पलाइन है।
आपके लिए International Callers और डोमेस्टिक के लिए दोनों नंबर दिए हुए हैं। आप इन नंबर पर कॉल करके आप सब कुछ जान सकते हैं कि आपका क्वारंटाइन होगा नहीं होगा, RTPCR होगा तो क्या चार्जेस हैं, रैपिड पीसीआर होगा तो क्या चार्जेस हैं। तो ये वीडियो पोस्ट करके आप ये नंबर ज़रूर अपने पास सेव कर लें और इन नंबर पर ज़रूर बात करें आने से पहले। तो दोस्तों अब बात करता हूँ मैं कुछ कंट्रीज़ की। अगर आप वहाँ से ट्रैवल कर रहे हैं इंडिया के लिए तो फिर आपका क्या प्रोसीजर रहेगा उस कंट्रीज़ में मैं आपको बताना चाहूँगा Dubai, Abu Dhabi, Sharjah, Ras al Khaimah, Doha, Muscat, Kuwait या फिर सऊदी में रियाद, जद्दा, दमाम, जहाँ से भी जिन भी गल्फ़ कंट्रीज से इंडिया के अंदर अगर फ़्लाइट आ रही है तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा सिर्फ आपकी फ़्लाइट में जितना भी लोड है, यानी कि अगर 170 पैसेंजर, 180 पैसेंजर, तो उनका 2% रैंडमली आपका RTPCR अराइवल पर होगा, यानी कि 2 या 4 लोगों का रैंडमली RTPCR किया जाएगा, जिसका कोई भी चार्जेस उनसे नहीं लिया जाएगा और पूरी फ़्लाइट का RTPCR नहीं होगा। तो दोस्तों गल्फ कंट्रीज से आने पे जो मैंने कंट्रीज़ के नाम बताए हैं, Dubai, Abu Dhabi, Sharjah, Ras al Khaimah, Doha, Muscat, Kuwait, Saudi में दमाम, रियाद या जद्दा, यहाँ से अगर आप लोग ट्रैवल कर रहे हैं तो आपका सिर्फ रैंडम RTPCR किया जाएगा अराइवल पे 2 या 4 लोगों का, और उसका कोई भी चार्जेस आपको पे नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों अब मैं बात करूंगा तीन और कंट्री की। अगर आप यूएसए, कनाडा या फिर आप लंदन से इंडिया के लिए ट्रैवल कर रहे हैं तो क्या प्रोसीजर है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप लंदन हीथ्रो यानी कि लंदन एयरपोर्ट से डायरेक्ट दिल्ली पर अगर आप आते हैं ब्रिटिश एयरवेज, एयर इंडिया, किसी भी एयरलाइन से, तो दोस्तों आपका पूरी फ़्लाइट का आपको RTPCR कराना पड़ेगा। तो उसके अंदर आपको डिपेंड करता है कि आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से RTPCR कराते हैं या रैपिड PCR कराते हैं। RTPCR का रिजल्ट थोड़ा लेट आता है और रैपिड PCR का रिजल्ट आपको एक घंटे में मिल जाता है। और RTPCR के चार्जेस 300 हैं और रैपिड PCR के चार्जेस 2900 हैं। तो लंदन से अगर आप आ रहे हैं तो आपको RTPCR पूरी फ़्लाइट का कराना पड़ेगा, अकॉर्डिंग टू योर कन्वीनियंस आप करा योर कन्वीनियंस आप करा सकते हैं। दूसरी बात मैं करना चाहूँगा, अगर आप कनाडा से इंडिया के लिए ट्रैवल कर रहे हैं तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको रैंडमली RTPCR किया जाएगा, यानी कि आपकी फ़्लाइट का जो भी लोड रहेगा उसका 2% लोगों का आपका RTPCR अराइवल पर होगा। तो दोस्तों उसका चार्जेस आपको पे नहीं करना पड़ेगा, उसका चार्जेस आपका एयरपोर्ट अथॉरिटी द्वारा पे किया जाएगा। तो जैसे भी आपका लोड है 300, 200, उसके हिसाब से 2% यानी कि 2 या 4 लोगों का या 7 लोगों का रैंडमली RTPCR किया जाएगा। तीसरी मैं बात करना चाहूँगा, अगर आप यूएसए से इंडिया के लिए अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो दोस्तों उसके अंदर आपको उसके अंदर भी आपका रैंडमली RTPCR किया जाएगा। Two percent of your flight load, यानी कि जितना भी आपका फ़्लाइट का लोड है उसमें से 2% लोगों का RTPCR किया जाएगा रैंडमली। उसका चार्जेस भी पैसेंजर को पे नहीं करना है, एयरपोर्ट अथॉरिटी द्वारा पे किया जाएगा Delhi Airport पर लैंड करने पे। तो दोस्तों ये तीन कंट्रीज़ का डाउट मैंने आपको क्लियर कर दिया है। आगे मैं आपको बताने जा रहा हूँ और तो दोस्तों, अब जो स्क्रीन पर आप ये एक डिस्प्ले देख रहे हैं, आप क्लियरली इस पर मेंशन है passenger arriving from countries, all European countries including the UK, Botswana, Brazil, China, Ghana, Hong Kong, Israel, Mauritius, New Zealand, South Africa, Tanzania, Zimbabwe have to mandatory take self paid RTPCR test on arrival. तो आपका इन कंट्रीज पर आने पे मैंडेटरी आपका आरटीपीसीआर होगा और आपको खुद पेमेंट करनी पड़ेगी। और दोस्तों, अगर आप पॉजिटिव आ जाते हैं एयरपोर्ट पर आरटीपीसीआर या रैपिड पीसीआर के अंदर, तो जीएमआर एयरपोर्ट अथॉरिटी आपको accordingly home quarantine, hotel quarantine या फिर हॉस्पिटल क्वारंटाइन के लिए भेज देगी। उसके लिए आप जो मैंने आपको नंबर दिए थे स्टार्टिंग में, उस पर बात, बात कर कर जानकारी पूरी। दोस्तों, जैसे ही आपका सब कुछ आरटीपीसीआर रैपिड पीसीआर हो जाता है, उसके बाद आप इमिग्रेशन की तरफ बढ़ते हैं। अराइवल में जैसे ही आप आते हैं, ये देखिए इमिग्रेशन हॉल है पूरा, तो इसमें जैसे ही आप नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर आपको आने के बाद क्यू में लगना पड़ेगा इमिग्रेशन काउंटर पर, जिसमें आपको अगर आप साइन बोर्ड अगर आप पढ़ेंगे राइट हैंड साइड और सामने जो साइन बोर्ड दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर आने के बाद आपको लेफ्ट हैंड साइड पर जितने भी इंडियन पासपोर्ट होल्डर्स हैं उनको लेफ्ट हैंड साइड पे जाना है, और फॉरेन नेशनल या ओसीआई या एनआरआई लोग जो हैं जिनका इंडिया का पासपोर्ट नहीं है उनको राइट हैंड साइड पे आपको इमिग्रेशन काउंटर पर जाना है। तो लेफ्ट उसके बाद जैसे ही आप इमिग्रेशन काउंटर पे अपना क्यू क्लियर करके इमिग्रेशन करा के पीछे आते हैं, तो दोस्तों ये एरिया आपको देखने का मिलेगा। सामने आपको ये साइन बोर्ड बैगेज एग्जिट के लिए ऐसे लिखा हुआ दिख जाएगा। तो जैसे ही आप अंदर जाएंगे, ये पूरा Delhi international airport terminal three पे ड्यूटी फ्री एरिया है। अगर आपको कुछ शॉपिंग करनी है तो आप यहाँ से शॉपिंग कर सकते हैं। और ये पूरा एरिया ऐसे क्रॉस करने के बाद आपको सामने की तरफ जाना है। हर जगह आपको एग्जिट का बोर्ड दिख जाएगा, जैसे आप देख पा रहे हैं इसके अंदर, और आपको सीधे चलते जाना है। फिर उसके बाद आप बैगेज एरिया यानी कि बैगेज बेल्ट जहाँ पर होती है, अराइवल हॉल जिसको बोलते हैं, जहाँ पर आपको बैगेज अपना कलेक्ट करना होता है, वहाँ पर आपको जाना है उसके लिए। तो दोस्तों ये काफ़ी बड़ा एरिया है, दिल्ली ड्यूटी फ्री का डिपार्चर में भी आपको मिलेगा और जब आप अराइवल में आते हैं तब भी आपको ये एरिया देखने को मिलेगा। देखिए सामने एग्जिट का साइन लगा हुआ है, यहाँ से आप लोग एग्जिट करके अपना बैगेज बेल्ट जहाँ पर है उस एरिया के अंदर आप आ जाते हैं। दिल्ली ड्यूटी फ्री ये साइन बोर्ड आपको दिखेगा सामने, और आप जैसे ही स्ट्रेट जाएंगे आप देख सकते हैं ये स्क्रीन पे आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ, ये जो स्क्रीन बनी हुई है ये आपका बैगेज बेल्ट का इंफॉर्मेशन बताने के लिए है। आप ये डिस्प्ले ज़रूर देखें और इस डिस्प्ले को देखने के बाद इस पर आपका फ़्लाइट नंबर और कहाँ से आप आ रहे हैं और बैगेज बेल्ट नंबर कौन सा है वो सब लिखा हुआ होता है। और आपकी सारी बैगेज बेल्ट ये देखिए राइट हैंड साइड पे दस नौ आठ करके है और लेफ्ट हैंड साइड पे ग्यारह बारह तेरह चौदह ये सारी बेल्टें आपको दिखाई दे जाएंगी। ये देखिए मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ।
इधर ये दस नौ आठ बेल्ट है और यहाँ से आप इंफॉर्मेशन लेंगे। आपको हालांकि एयर होस्टेस भी कई बार बता देती है फ़्लाइट में। और ये लेफ्ट हैंड साइड पे ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन ये बैगेज बेल्ट है। उसी बेल्ट पर जाएं जिस पर आपकी फ़्लाइट का बैगेज आ रहा है और वहाँ से जाके आप अपना बैगेज कलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा टाइम आपको ये कस्टम क्लियर करने में लगेगा, क्योंकि कस्टम में काफ़ी लंबी आपको क्यू लग जाती है, क्योंकि सामने ही जैसे आप जाएंगे बैगेज लेने के लिए आपको बड़ा बड़ा वे आउट और एग्जिट निकास लिखा हुआ दिख जाएगा और सामने आपको बोर्ड दिखाई देगा इंडियन कस्टम्स का, जहां पर आपके बैगेज एक्सरे किए जाते हैं कस्टम अधिकारी द्वारा। जो भी एयरपोर्ट पर होते हैं वो लोग आपका कस्टम में से आपका बैगेज एक्सरे करते हैं। जैसे ही आपका बैगेज एक्सरे हो जाता है और कस्टम अधिकारी आपको जाने के लिए बोल देते हैं, तो आपको यहाँ पर जाने के बाद उसके बाद आपको आगे से ये राइट हैंड साइड पे जाएंगे और ये यहाँ पर गेट बना हुआ है। यहाँ पर आने के बाद आप एग्जिट करेंगे और इस एग्जिट करने के बाद आपको सामने ही बोर्ड दिखाई देंगे। अगर आपकी कोई कनेक्टिंग फ़्लाइट है तो आप कहाँ पे जाना है, और अगर आपको सिर्फ यहाँ पर एग्जिट करना है तो सामने गेट नंबर फोर पड़ेगा। ये रेड कलर का जो गेट है यहाँ से आप एग्जिट करके बाहर जा सकते हैं। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए प्लीज़ लाइक।